हेलो SAGITTARIUS SAGITTARIUS यानी धनु राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ आपका आपके अपने ट्रिपल SSS HINDI TAROT पर स्वागत करती हूँ। तो आज हम ये 25 OCTOBER से 31 OCTOBER तक आपके जो नियरेस्ट जो रिसेंट अभी अभी PAST बीता है उसके लिए जो करंट एनर्जी 72 आवर्स के लिए है और आपका जो नियरेस्ट FUTURE है तो उसके लिए हम 25 OCTOBER से 31 OCTOBER तक की रीडिंग करेंगे। ये एक जनरल रीडिंग है, ये सब पर रेजोनेट नहीं होती, तो ये किसी के साथ मैच कर सकती है और किसी के साथ नहीं भी कर सकती। तो फ्रेंड्स, जिसके साथ जितना मैच करती है उतना लीजिए, बाकी औरों के लिए पास कीजिए। तो चलिए चलते हैं। रीडिंग शुरू करने से पहले सबको धनतेरस की बहुत बहुत बधाइयाँ और हैप्पी दिवाली। भगवान करे, यूनिवर्स करे कि आपको खूब धन समृद्धि और खूब नेम और फेम मिले। लक्ष्मी माता आप को खूब समृद्धि दे, धन दौलत दे। तो चलिए चलते हैं। आपका PAST के लिए ये कार्ड PAST, PRESENT, FUTURE और गाइडेंस के लिए। SAGITTARIUS, सॉरी गाइस, कहीं ना कहीं आप लग रहा है कि जो आपका PAST बीता है काफ़ी कंफ्यूजन में रहे हैं, काफ़ी दिक्कत में रहे हैं। आप एक दो राहे पर खड़े हैं, दिखाई दे रहे हैं कि आप के पास दो दो ऑप्शन थे, आप उसमें डिसाइड नहीं कर पाए कि किधर जाना है किधर नहीं जाना है। आप डिप्रेशन में रहे हैं, आपने आप अपनी आँखों पर पट्टी बाँध रखी है, मतलब कि आप समझौता ही नहीं कर पाए, समझ ही नहीं पाए कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। तो अगर आप PRESENT और FUTURE में भी ऐसा ही करते रहे तो काफ़ी ये आपके लिए गलत हो सकता है, काफ़ी इसमें आपके लॉसेज हो सकते हैं, काफ़ी इसमें आप नुकसान उठा सकते हैं और मेंटली भी आप या हेल्थ वाइज कह सकते हैं कि इसमें भी आप परेशान हो सकते हैं, दिक्कत उठा सकते हैं। तो आपको अब अभी अगर आप अब तक नहीं संभल पाए हैं, अपने आप को नहीं संभाल पाए हैं, तो आपको अपना करंट और FUTURE अच्छा बनाने के लिए इससे बाहर निकलने की ज़रूरत है। FUTURE, ये आपका जो करंट एनर्जी है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, ये करंट एनर्जी आपकी बहुत अच्छी आई है, आपके फेवर में आई है। आप काफ़ी स्टेबल इसमें होते नज़र आ रहे हैं। कोई ना कोई गुड न्यूज़, गुड अपॉर्चुनिटी आपके पास ज़रूर आने वाली है। कोई गिफ्ट आ सकता है, कोई बाहर से, कोई रिश्ते कोई रिश्तेदारी से या फॉरेन से, कहीं ना कहीं से आपको कोई ना कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। हो सकता है वो आपके बिजनेस के लिए हो, आपके फाइनेंस के लिए हो, उसमें काफ़ी अच्छा रिटर्न्स आ जाए, या जो आप जॉब के लिए ऑफर आ सकता है, किसी चीज़ के लिए भी जो पैसे से लेकर जो आपको स्टेबल करेगा, आप के लिए कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी, कोई ना कोई गुड न्यूज़ इस दौरान बहुत जल्दी आने के आसार इसमें आपके लग रहे हैं। तो अगर आप इसी तरह मेहनत करते रहे, एफर्ट लगाते रहे, कोशिश करते रहे, तो कुछ ना कुछ आपको इसमें गुड न्यूज़ ज़रूर मिलेगा, कोई ना कोई खुशखबरी ज़रूर मिलेगी। तो आपकी जो करंट एनर्जी है वो काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है, आपके फेवर में दिखाई दे रही है। आप अकेले रहना, आप फ्रीडम में रहना काफ़ी पसंद करते हैं, तो आप इंजॉय कीजिए, मौज मस्ती कीजिए, घूमिए फिरिए और पार्टीज़ में जाइए, खुश रहिए। फ्यूचर तो आपने लगता है कि कोई PAST में जो दिक्कत, जो परेशानी आप को दिखाई दे रही थी, जो आपने आँखों पे पट्टियाँ बाँध रखी थी, तो शायद आप उससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं या करने वाले हैं फ्यूचर में। तो आपने अपना मन बना लिया है। हो सकता है कि आपको कोई धोखा धोखा मिला हो, कोई किसी ने आपको धोखा दिया हो, कोई छल किया हो जिसके बारे में आप नहीं जानते थे, तो उनसे आप किनारा करने की कोशिश कर रहे रहे हैं, उनसे आप बाहर जाने की कोशिश करेंगे। तो आपने सोच लिया है, मन बना लिया है कि फ्यूचर में हमें मुझे क्या करना है। तो लेकिन आप कहीं ना कहीं आप अपने पा, PAST को भी नहीं भुला पाएँगे, आप उसको भी लेकर चलने की कोशिश कर रहे हैं, उसको भी लेकर चलने का आप अपना मन आपने बना रखा है। तो अगर आप अपने फ्यूचर को अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप अपने PAST में जो जो आपके साथ हुआ है, चाहे वो धोखा हुआ है या कोई लॉस हुआ है, कुछ भी हुआ है, अगर उसको आप यहीं छोड़ देते हैं, उसको भूल कर आगे आगे अपने फ्यूचर को अगर अच्छा बना बनाने की कोशिश करते हैं, एफर्ट लगाते हैं, मेहनत करते हैं, तो आप इसमें कामयाब हो सकते हैं। नहीं तो अगर आप अपने PAST को इसी तरह से साथ साथ लेकर चलते रहे, उस उसको नहीं भुला पाए, तो फ्यूचर में फिर से आपको दिक्कतें, परेशानियाँ उठानी पड़ सकती हैं। तो आप अपने फ्यूचर को अच्छा बनाने के लिए अपने PAST को भूलिए, जो गलतियाँ हुई हैं उसको सुधारने की कोशिश कीजिए, जो कन्फ्यूज़न है, जो परेशानी है, जो दिक्कत है उसको भूल जाइए और अपना फ्यूचर आगे अच्छा बनाने के बारे में सोचिए। करंट एनर्जी आपके फेवर में है, तो अगर आप इसको अच्छे से सोच समझ कर चलते हैं तो आपका फ्यूचर भी इसमें अच्छा दिखाई दे रहा है। आप नई बिगनिंग, नई शुरुआत इसमें कर सकते हैं। तो अभी हम देखेंगे कि इसका गाइडेंस क्या आ रही है। ये SAGITTARIUS, अगर आप अपने PAST को नहीं भुला पाए, अपना उन्हीं के उसमें उलझे रहे, तो कहीं ना कहीं आप इसमें काफ़ी भारी भरकम नुकसान उठा सकते हैं। यहाँ तक कि आपको घर छोड़कर भी हो सकता है किसी एक को घर छोड़कर भी जाना पड़े। किसी के साथ बहुत बड़ी लड़ाई झगड़ा हो सकता है और उस झगड़े में आपको फिजिकली चोट भी लग सकती है, आप और फाइनेंशियली भी आपके लॉस हो सकते हैं, नुकसान उठा सकते हैं। तो अगर आप अपने प्रेजेंट और फ्यूचर को अच्छा बनाना चाहते हैं तो PAST को भूलिए। जो गलतियाँ PAST में हुई हैं, जो जो भी धोखा या छल कपट आपके साथ हुआ है उसको भूलकर अगर आप कोशिश करते हैं, मेहनत और एफर्ट लगाते हैं तो आप अपने फ्यूचर को अच्छा बना सकते हैं, नहीं तो आप इसमें काफ़ी बड़ा नुकसान भी उठा सकते हैं। तो इस इसको आपको भूलने की ज़रूरत है। हो सकता है कि ये आपका किसी आपके अपने के द्वारा दिया हुआ धोखा हो, तो इस सबसे बचने के लिए आपको उस अपने PAST को भूलना होगा, उन गलतियों को भूलना होगा। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तो तब तक के लिए प्लीज़ लाइक कीजिए मेरे मेरी वीडियोस को, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आइकन का बटन दबाइए, कमेंट्स कीजिए। आज वैसे भी धनतेरस है तो प्लीज़ इसका गिफ्ट तो बनता है, तो खूब सब्सक्राइब कीजिए, यही गिफ्ट मुझे दीजिए ताकि मैं आगे बढ़ सकूँ, मुझे मोटिवेशन मिल सके, मुझे हिम्मत मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, नमस्ते, thank you so much.